daily current news में अभी की खबर है, क्या है वेस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस वायरस? हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन को अर्जेंटीना में वेस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस वायरस यानी डब्ल्यू ई ई वी संक्रमण के एक मानव मामले के बारे में सचेत किया गया है। यह चेतावनी International Health Regulations National Focal Point यानी I H R N F P द्वारा जारी की गई है। चलिए अब जानते हैं वेस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस यानी डब्ल्यू ई ई के बारे में। यह एक मच्छर जनित संक्रमण है जो वेस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस वायरस यानी डब्ल्यू ई ई वी के कारण होता है। डब्ल्यू ई ई वी वायरस के टोगाविरिडे परिवार से संबंधित है। इस वायरस में लगभग ग्यारह दशमलव पाँच किलो बेस लंबा single stranded R N A genome होता है। यह ईस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस वायरस यानी ई ई ई वी और सिंदबिस जैसे वायरस का पुनः संयोजक है। मनुष्यों में संक्रमण का संचरण मच्छरों के माध्यम से होता है, जो वायरस के वाहक के रूप में कार्य करते हैं। हालांकि अधिकांश संक्रमण स्पर्शोन्मुख होते हैं, वहीं दुर्लभ मामलों में संक्रमण गंभीर परिणाम दे सकता है। इसमें चार से पाँच प्रतिशत मामले मस्तिष्क के संक्रमण या सूजन के रूप में हो सकते हैं। इसके परिणाम स्वरूप न्यूरोलॉजिकल लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं। बता दें कि इसका कोई विशिष्ट एंटीवायरल उपचार नहीं है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। वेस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस वायरस यानी डब्ल्यू ई ई वी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वेस्टर्न इक्विन एंसेफेलाइटिस एक मच्छर जनित संक्रमण है। दो, डब्ल्यू ई ई वी वायरस के टोगाविरिडे परिवार से संबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।